खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और abp news को सब्सक्राइब कीजिए। तो चंद्र ग्रहण पर विशेष कवरेज, आपका स्वागत है। आज 149 साल के बाद दुनिया एक महासंयोग की गवाह बनने जा रही है। आज गुरु पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण है और ये जो अद्भुत महासंयोग है वो सन 1870 के बाद पहली बार अब बन रहा है। चंद्र ग्रहण भारत समेत दुनिया के ज्यादातर हिस्सों में रात के करीब 1:30 बजे से दिखेगा। भारतीय समय अनुसार 3 घंटे तक चंद्र ग्रहण का असर रहेगा, लेकिन सूतक जो है वो अब से कुछ ही देर बाद यानी 4:30 बजे के आसपास शुरू हो जाएगा। अब चंद्र ग्रहण से हमें क्यों नहीं डरना चाहिए, चंद्र ग्रहण का आपकी राशि पर क्या असर पड़ने वाला है, चंद्र ग्रहण से जुड़े मिथक क्या हैं, चंद्र ग्रहण के वैज्ञानिक मायने क्या हैं, इन तमाम सवालों के जवाब हम आपको देने जा रहे हैं। हमारे साथ खास मेहमानों का पैनल मौजूद है जिसमें खगोल वैज्ञानिकों के साथ साथ धर्म के जानकार भी मौजूद हैं। आपका जल्दी से परिचय कराते हैं। हमारे साथ वैज्ञानिक अमिताभ पांडे जी स्टूडियो में मौजूद हैं, मेरे साथ डॉक्टर BK त्यागी वैज्ञानिक हैं, वो भी स्टूडियो में मौजूद हैं। धर्मगुरु विवेक मुदगल साहब, रामशरण शास्त्री जी धर्मगुरु हमारे साथ मौजूद हैं और ज्योतिषी सुनीता छाबड़ा जी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत आप सभी का। मैं अपने खास मेहमानों से चर्चा शुरू करूं उससे पहले हम सीधे लेकर चलते हैं हमारी इस बड़ी कवरेज में मेरी सहयोगी आस्था भी हमारे साथ मौजूद है और सबसे पहले आस्था आपको ये बताएंगी कि आखिरकार जो चंद्र ग्रहण है वो लगता कैसे है। आस्था।
जी हाँ, बिल्कुल। चंद्र ग्रहण यानी कि lunar eclipse एक अद्भुत खगोलीय घटना है जिसे देखने के लिए, जिसके बारे में जानने के लिए लोगों के अंदर काफी जिज्ञासा होती है। लेकिन चंद्र ग्रहण को समझे उससे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि ब्रह्मांड यानी यूनिवर्स में क्या होता है। सोलर सिस्टम का उस हिस्से को हमें समझना जरूरी है जिसके कारण ये ग्रहण लगता है। तो आइए आपको सबसे पहले ब्रह्मांड लिए चलते हैं और बताते हैं कि आखिर कैसे लगता है ये ग्रहण। ब्रह्मांड के केंद्र में है सूर्य, मेरे तरफ आप देख पा रहे हैं सन, और उसके साथ ही यहां पर होते हैं तमाम प्लैनेट्स जो कि सूर्य की परिक्रमा करते हैं, यानी कि सन के चक्कर लगाते हैं, जिसे रेवोल्यूशन कहा जाता है। और ठीक उसी तरह जैसे तमाम ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं, पृथ्वी के चक्कर लगाता है चांद, जो कि एक नेचुरल सैटेलाइट है, मून। अब बात आती है चंद्र ग्रहण की, यानी कि lunar eclipse में क्या होता है। तो ये वो स्थिति है जब सूरज, पृथ्वी और चांद ये तीनों एक सीध में, एक लाइन में आ जाते हैं। यानी उस दौरान जो रेवोल्यूशन के बाद उनका एक्सिस है वो कुछ ऐसा होता है कि ये तीनों एक सीध में एक लाइन में आते हैं और अर्थ की जो शैडो है, पृथ्वी की जो छाया है, वो चंद्रमा पर पड़ती है और उसको कहा जाता है कि चांद को ग्रहण लग गया। ये जो ग्रहण लगने वाला है यानी अब से करीब ठीक 9.5 घंटे बाद, ये एक पार्शियल इक्लिप्स है जिसे हिंदी में खंडग्रास ग्रहण भी कहते हैं। इसके वैज्ञानिक मायने भी हैं और धर्म से भी जुड़े पहलू हैं जिस पर हम लगातार चर्चा करेंगे। और अब से थोड़ी ही देर बाद मेरे साथ श्री गुरु pawan sinha भी जुड़ेंगे जो आपको बताएंगे कि आखिर इस ग्रहण से जुड़ी बड़ी बातें क्या है और आपके जीवन पर इसका क्या असर पड़ने जा रहा है। रोमाना।
शुक्रिया आस्था। तो हम अपनी इस कवरेज में बीच बीच में आस्था के पास जाते रहेंगे, लेकिन आस्था ने यहाँ पर देखिए ये तो हमें बता दिया कि खगोलीय घटना है, इसके पीछे एक वैज्ञानिक कारण है, किस तरीके से सूर्य ग्रहण लगता है। जो धर्म के जानकार यहाँ पर मेरे साथ खास मेहमान मौजूद हैं, मैं जरा सा उनसे पहले धार्मिक मान्यता के बारे में जान लेती हूँ। इस चंद्र ग्रहण को लेकर धार्मिक मान्यता क्या है, अगर मैं आपसे शुरू करूं रामचरण शास्त्री जी।
धार्मिक मान्यता ये है, ग्रहण में सबसे पहले तो 12 जुलाई 1870 को गुरु पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण लगा था। उसी प्रकार से आज गुरु पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण लगा। जैसे कि आस्था जी ने बताया कि एक खगोलीय घटना है, सूर्य और पृथ्वी के पीछे चंद्रमा आ जाता तो चंद्रमा का जो प्रकाश है वो ढक।
वो तो बता दिया ना सर, वो बता दिया, वैज्ञानिक कारण बता दिया। मैं तो धार्मिक मान्यता आपसे जानना चाह रही थी। खगोलीय घटना है, वैज्ञानिक कारण क्या है वो सब बता दिया, आप तो धार्मिक मान्यता बताओ।
धार्मिक मान्यता यह है कि चंद्रमा मन का कारक होता है और मन का कारक होने के कारण से चंद्रमा के कारण से जो विचार हैं, मानव के विचार जो है ना निगेटिव हो जाते हैं, मानव दुखी हो जाता है, चंद्रमा के कारण से दुखी रहता है और चंद्रमा के कारण से मानव को सुख मिलता है।
हाँ।
तो चंद्रमा जब अपनी पूरी शक्ति पृथ्वी पर नहीं दे पाता, मानव को नहीं दे पाता है, उस कारण से मानव को दुख मिलता है।
मुदगल साहब धार्मिक मान्यता क्या है, चंद्रग्रहण क्यों लगता है, वैज्ञानिक कारण क्या है वो तो हमने बता दिया, वो हम सब पढ़ते भी हैं किताबों में।
जी।
मैं धार्मिक मान्यता समझना चाहती हूँ कि धार्मिक मान्यता क्या है, चंद्रग्रहण क्यों लगता है, जवाब है? हाँ जी,
बिल्कुल, क्यों नहीं है। हमारे ग्रंथों में उल्लेख आता है, इसका जो अर्थ है वो समुद्र मंथन से है।
हाँ, अच्छा,
समुद्र मंथन में जब अमृत का कलश निकला था उस समय राहु नाम के एक राक्षस ने वो अमृत पिया था और उस अमृत को पीने के बाद जब देवताओं को पता लगा तो भगवान विष्णु ने सुदर्शन चक्र से उसकी गर्दन काट दी। और उस शत्रुता को रखते हुए वो, क्योंकि जो शिकायत की गई थी वो सूर्य और चंद्रमा के अनुसार की गई थी, तो वो सूर्य और चंद्रमा को धार्मिक मान्यता के अनुसार ग्रंथों और पुराणों के अनुसार राहु सूर्य और चंद्रमा को यानी कि चंद्रमा को ग्रसित कर लेता है। जब चंद्रमा को ग्रसित कर लेता है, चंद्रमा को मन का कारक, सुख का कारक कहा गया है, राहु को विषैला कहा गया है। राहु को एक ऐसी चीज कहा गया है जो दुनिया में जितनी भी नेगेटिव चीज है वो राहु के अधीन है। और मन हमारा बहुत कोमल है, निर्मल है, शीतल देने वाला, और चंद्रमा भी शीतलता प्रदान करने वाला है।
ठीक है,
तो राहु नाम का जो प्लेनेट है वो जब चंद्रमा को ग्रसित कर लेता है, उसके कारण से हमारे मन में जो भटकाव आते हैं उसी को, उस ग्रहण का फल हमें कहीं ना कहीं मिलता है।
ठीक है, हाँ अमिताभ जी, इसी वजह से वो कह रहे हैं ये, क्योंकि ये धार्मिक मान्यता है और क्योंकि धार्मिक मान्यताएं जुड़ी हुई हैं, इसलिए तो वो लंबी लिस्ट आ जाती है ना कि क्योंकि चंद्र ग्रहण है तो भाई ये करना है आपको, ये नहीं करना है आपको। अमिताभ जी।
देखिए, पिछले 1500, आज से लगभग 1500 साल पहले हमारे भारत के, जिनका हम बड़े गर्व से नाम लेते हैं, आर्यभट्ट, उन्होंने बिल्कुल साफ आर्यभट्टिया में लिखा है कि जो ग्रहण होते हैं ये छायाओं का गणित है और इसके पीछे उन्होंने पूरा उसका एग्जैक्ट मैथमेटिक्स कैलकुलेट किया। और ख़ास बात यह है कि ग्रहण का जो भय है इससे निकले, उससे हमें पता चला कि पृथ्वी गेंद जैसी गोल है। मतलब आपको बहुत इंटरेस्टिंग साइंस के हिस्ट्री का पार्ट बताता हूँ कि पहले मान्यता थी धरती चपटी है, सारे कुरान में, बाइबल में, हमारे धर्मशास्त्र में धरती को चपटी बताया गया और बीच में मेरू पर्वत है, इसके चारों ओर चारे ग्रह घूमते हैं।
चपटी है।
आर्यभट्ट ने अपनी खोजों से पता लगाया धरती गेंद जैसी गोल है, उन्होंने उसे कदम के फूल से तुलना की। ये पता चला मैं ग्रहणों के अध्ययन से। तो जब हम प्राकृतिक घटनाओं का वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन करते हैं तो प्रकृति के रहस्य उजागर होते हैं। जब अंधविश्वास में फंस जाते हैं तो हमारी बुरी दशा होती है।
ठीक है। तो सुनीता जी, क्या अंधविश्वास जुड़ा हुआ है क्या चंद्र ग्रहण के साथ? ये जो धार्मिक मान्यताओं के नाम पर बताया जाता है, आपको क्या लगता है ये अंधविश्वास है क्या जो अमिताभ जी कह रहे हैं?
बिल्कुल गलत कह रहे हैं ना, मैं इससे सहमत हूँ, पर मैं आपको मैं एक साइंस पर्सन भी हूँ और एक एस्ट्रोलॉजर भी हूँ, तो मैं आपको एक अच्छा बैलेंस व्यू दे सकती हूँ इस चीज़ के।
ठीक है,
देखिए क्या है कि एस्ट्रोलॉजी या हमारे शास्त्रों में लिखा गया है कि जो ग्रहण का समय होता है उस समय कुछ ऐसी रेडिएशंस होती हैं जो कि हमको प्रभावित करती हैं, इसलिए थोड़ा सा परहेज बताते हैं कि कोई गर्भवती महिला हो तो उन्हें बाहर नहीं जाना चाहिए, या आपको वो खाना नहीं खाना चाहिए जब ग्रहण लगा होता है, तो वो मन करते हैं।
ठीक है, आप अच्छा एंगल लेकर आई, आप नहीं, आप अच्छा एंगल लेकर आई हैं, आप तो साइंटिफिक बात करने लगे ना, आप तो रेडिएशंस पर आ गई।
लेकिन हाँ, मैं एक मिनट,
अब मुझे साइंटिस्ट से जवाब लेना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले मुझे जाना पड़ेगा अपनी सहयोगी, नहीं मैम,
नहीं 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 नहीं, आप नहीं नहीं, आप मेरी पहले बात पूरी सुन तो लीजिए।
रेडिएशन
नहीं,
मुझे आस्था के पास
कहाँ से आ
आप मेरी बात तो सुन।
जाना है, मुझे आस्था के पास जाना है। एक मिनट आ जाऊंगी, एक घंटे की चर्चा है और सभी मेहमानों से गुजारिश, मैं समझ रही हूं क्योंकि सबकी भावनाएं जुड़ी हुई हैं इस मुद्दे से, तो इस वजह से आप लोग अपनी बात रखने के चक्कर में दूसरे की बात काटने की भी कोशिश करेंगे।
ओके,
प्लीज ऐसा मत कीजिएगा, मैं सबको बराबर मौका दूंगी। मैं पहले जरा आस्था के पास लिए चलती हूँ और आस्था से जरा हम जान लेते हैं, आस्था दर्शकों को बता देंगी कि कब कब कहां कहां ये चंद्र ग्रहण जो लगेगा वो दिखाई देगा। आस्था।
वाकई रोमाना, ये बहस तो चलती रहेगी। धर्म और साइंस ये दोनों एक ऐसी चीजें हैं जिनके पास अपने अपने तर्क हैं और सब अपनी अपनी बातें करते हैं। लेकिन इस बीच आपको ग्रहण से जुड़ी हुई बड़ी बातें हम बता देते हैं। ग्रहण जो कि 149 साल बाद ऐसे दुर्लभ योग में लगने जा रहा है। इससे पहले 1870 में ऐसा देखने को मिला था, उसके बाद अब यानी कि पूरे 149 साल बाद ठीक इसी तरह का संयोग देखा जा रहा है। और ये देखिए, इस वक्त मैं पूरी तरह सोलर सिस्टम के बीच में मौजूद हूं। हमारा जो सोलर सिस्टम है और ये वो पत्थर है जहां फिलहाल मैं खड़ी हूं, एस्टेरॉयड इसको कहते हैं। जीरो ग्रेविटी में ये ट्रैवल करते हैं। ठीक उसी तरह जैसे कि सन है, उसके चारों तरफ सभी प्लैनेट चक्कर लगाते हैं। मेरे इस तरफ पृथ्वी है और उधर है चांद। इसी पृथ्वी की छाया पड़ेगी चांद पर और चांद का जो चमकीला हिस्सा है यानी कि जो उसकी रोशनी है वो ढक जाएगी। पार्शियल इक्लिप्स है, आधे से ज्यादा हिस्सा कवर होगा। इस दौरान वो हिस्सा दिखाई नहीं देगा, वो काफी हद तक कॉपर कलर का हमें दिखेगा यदि हम अर्थ से देखेंगे। और उसी पोजीशन को कहते हैं कि ग्रहण लग गया, एक्लिप्स लग गया। कहां कहां लगेगा, किधर कौन सी कंट्रीज में लोग इसको देख सकते हैं, ये भी हम आपको बता देते हैं। भारत में तो सभी जगह ये दिखाई दे ही रहा है। रात 1:32 से ये शुरुआत हो जाएगी। उसके अलावा 149 साल बाद ये जो दुर्लभ ग्रहण लगने जा रहा है, कौन कौन से देशों में इसको देखा जा सकेगा? अफ्रीका, अमेरिका, भारत, ये वो देश हैं जहां पर इस ग्रहण को पूरी तरह से देखा जा सकता है। तो एक एक करके हम वो तमाम ग्रहण से जुड़े हुए तथ्य आपके सामने रख रहे हैं और आप देख सकते हैं कि ये धरती है, ये चांद है, ये सूर्य है और यही सोलर सिस्टम का वो हिस्सा है जो रात 1:32 के बाद सबसे ज्यादा नोटिसेबल होगा। ये वो देश ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, भारत समेत ये वो देश हैं जिनके नाम हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर आज रात को ये ग्रहण दिखा जा सकेगा। भारत की यदि बात करें तो 1:32 से शुरू होगा, सुबह तकरीबन 4 बजे तक चलेगा। यानी ये जो बीच के घंटे हैं उसमें यदि लोग जाकर इसको देखना चाहें तो देख सकते हैं, कोई नुकसान नहीं है। lunar eclipse आसानी से देखा जा सकता है। और अब से थोड़ी देर बाद श्री गुरु pawan sinha भी मेरे साथ जुड़ेंगे, जो आपको बताएंगे कि इस ग्रहण के चलते किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए और क्या असर आपके जीवन पर इसका पड़ने जा रहा है। रोमाना।
शुक्रिया आस्था। तो देखिए, आस्था जो है वो फैक्ट्स हमारे सामने रख रही हैं कि ग्रहण क्यों होता है, कहां कहां से ग्रहण देखा जा सकता है, किस देश में नजर आएगा ये ग्रहण, भारत में क्या समय है चंद्र ग्रहण का। और यहाँ मेरे साथ खास मेहमानों का पैनल है जिसमें वैज्ञानिक भी मौजूद हैं और धर्मगुरु भी मौजूद हैं, और बहस वही जो कई वर्षों से एक तरीके से कहा जाना चाहिए सदियों से चलती आ रही है, विज्ञान बनाम धर्म की, खासतौर से चंद्र ग्रहण, सूर्य ग्रहण ऐसे मौकों पर जो उभर कर आती है। अच्छा त्यागी साहब, यहाँ पर सुनीता जी ने बड़ा अच्छा एक एंगल देने की कोशिश की। उन्होंने कहा साहब टकराव जो है वो देखना नहीं चाहिए, क्योंकि साइंटिफिक एंगल उन्होंने दिखा दिया कि चंद्र ग्रहण को लेकर वो जो धार्मिक मान्यताएं हैं डूज एंड डोंट्स की, वो तो दरअसल रेडिएशन की वजह से है, और रेडिएशन तो मैं समझती हूँ साइंटिफिक टर्म है जो बोले आई त्यागी जी।
नहीं, रेडिएशन से क्या कहना चाह रहे हैं, क्योंकि पूरे इस सौरमंडल में जो रेडिएशन की उत्पत्ति हो रही है वो सन से होती है, सूरज से होती है, और सूरज और पृथ्वी और चंद्रमा एक सीध में आ गए और जो रेडिएशन है वो तो कम हो गया।
No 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 no, this is wrong.
हाँ, एक मिनट, एक रुकिए रुकिए, पहले मुझे पूरी बात करने दीजिए।
ये बिल्कुल गलत पॉइंट ये साइंटिफिकली गलत पॉइंट है, वो
वो
और
साइंटिफिकली गलत है, ये पॉइंट ही गलत है।
क्लैरिफिकेशन दे रही है ना त्यागी जी, एक मिनट सुन लीजिए ना, पहले उनको सुन लीजिए, उसके बाद दोबारा आप जवाब दीजिएगा। आइए सुनीता जी।
देखो, जो सन का सेंटर होता है उसमें न्यूक्लियर फ्यूजन होता है और उसमें से न्यूट्रिनो नाम के जो पार्टिकल्स होते हैं, हाईली वो होते हैं, वो अंतरिक्ष से होते हुए, स्पेस से होते पृथ्वी पे आते हैं।
हाँ ठीक है, हाँ
और ये नासा मानता है कि वो रेडिएशंस ह्यूमन बींग्स के अंदर जाते हैं, ये भी मानता है। और मेरे पास एक ये देखिए, एक अगर आप देख सकते हैं तो ये भी एक रिसर्च है जिसमें ये बताया गया है कि lunar eclipse के वक्त भी रेडिएशंस होती हैं।
ठीक है।
तो ये बात तो आप ही की साइंस,
और आप कह रही हैं ये खतरनाक है, ये हार्मफुल है, आप ये कह रहे हो ना,
ये
नहीं नहीं, अरे बाप रे,
है ना? आप ये कह रही हो सुनीता जी कि ये रेडिएशन है और ये हार्मफुल रेडिएशन है, आप ये कह रही हो?
देखिए, मैं ये कह रही हूं कि ये रेडिएशंस है, इन पर जो शोध है, जो रिसर्च है, वो साइंटिस्ट ने पूरा नहीं किया। और वो जो हमारे एक विद्या तो विद्या है, ज्योतिष विद्या भी है, हिस्ट्री भी है, इंग्लिश भी है, ज्योग्राफी भी है और एक साइंस भी है। अगर हमारी विद्या एक स्टेप आगे है और वो कहती है कि ये रेडिएशंस जो है ये हमारे लिए अच्छी नहीं है और इनकी रिसर्च वर्क
नहीं, ये आपकी मान्यता है, ये आप मान रही हो कि आपकी जो विद्या है वो एक स्टेप आगे है। वहीं दूसरा पक्ष ये भी है जो कहता है नहीं साहब, ये वाली जो विद्या है वो दरअसल डराने वाली विद्या।
नहीं, मैं ये, अरे वो ये कह दे, नहीं नहीं नहीं, वो उसकी रिसर्च नहीं कर।
एक मिनट, एक मिनट, आपने अपनी बात रखी ना। नेहा शर्मा जी भी हमारे साथ जुड़ गई है, साइंटिस्ट है। नेहा जी, आप सुन रही हैं सुनीता जी क्या कह रही हैं? आपको लाना चाहूंगी मैं इस बहस में।
बिल्कुल सुनीता जी, हम सुन रहे हैं। ये मैं आपको ये बताना चाहूंगी, जो अभी 2018 में 31 जनवरी को टोटल lunar eclipse हुआ था और उसमें हमारे साथ 2500 बच्चा जुड़ा था, जिसको हमने आंखों से, टेलीस्कोप से पूरा ये बेहतरीन नज़ारा दिखाया था। और मैं आपको बताऊंगी नहीं कि ऐसी कोई रेडिएशन जो आप अभी मून से निकलती हुई
एक मिनट, रेडिएशन आपने ये सुना नहीं,
एक मिनट सुन लीजिए सुनीता जी, सुनीता जी
रेडिएशंस की,
रेडी,
बीच में नहीं, पहले वो बात पूरी करना फिर आप आइएगा।
मून से आप जो रेडिएशंस बोल रही हैं जो निकलती हैं कि उस टाइम पे जो
ये मैं नहीं कह रही हूं। पहली बात तो मैं ये कह रही हूं, ये रिसर्च अगर आप कैमरा जूम कर,
ये अगर विज्ञान कहता है तो विज्ञान तक ये बात हमारे तक भी आनी चाहिए थी कि मून से ऐसी कौन सी रेडिएशन, क्योंकि सन से,
हाँ ये मैं विज्ञान की है, हाँ ये देखिए मैं
मून के पास तो
नहीं, साइंटिस्ट बैठी हुई है
वैज्ञानिक रिसर्च की बात है।
थोड़ा सा
हाँ
ना, साइंटिस्ट बैठे
मैं सफाई देना
तो ये मैं इंटरनेशनल,
हुए हैं, उनकी भी सुन लीजिए आप, उनकी भी सुन लीजिए।
चाहूंगा।
एक मिनट, एक मिनट,
सूरज से तो हम जानते हैं कि अल्ट्रावायलेट रेज निकलती है।
मेरे को मालूम था ये लोग नहीं मानेंगे, मेरी
हाँ हाँ
नहीं नहीं नहीं,
बात नहीं मानेंगे क्योंकि मैं एस्ट्रोलॉजर हूँ।
नहीं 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 नहीं, अरे
हम आपको बिल्कुल ऐसा नहीं बोल रहे कि हम नहीं मानेंगे।
अच्छा, मैं थोड़ा सफाई देना चाहूंगा थोड़ा
हाँ।
हाँ हाँ, आइए आइए अमिताभ जी आइए।
सा।
एक मिनट अमिताभ जी, एक मिनट।
हाँ।
हमारे साथ ना गुरुजी pawan sinha जी जुड़ गए हैं। pawan sinha जी, बहुत बहुत स्वागत आपका। ये चंद्र ग्रहण पर हमारी ये बड़ी कवरेज लगातार बनी हुई है सर, मैं आपके पास आऊंगी, लेकिन हमने लगा कि हम दर्शकों को भी जरा सा बता दें कि अब गुरुजी pawan sinha जी भी हमारे साथ चंद्र ग्रहण की स्पेशल कवरेज में जुड़ गए।
वाकई में जब ग्रहण आता है यानी इक्लिप्स आता है तो लोगों के मन में बहुत सारे सवाल उठते हैं और सबसे बड़ी बात तो ये उनको लगता है कि ये शुभ काम करने का या कुछ अच्छा यदि करने जा रहे हैं तो ये बिल्कुल भी सही वक्त नहीं है। लोग ये भी जानना चाहते हैं कि हमारी राशियों पर या लाइफ पर इसका क्या असर पड़ने जा रहा है। इस सब के लिए हमारे साथ है श्री गुरु pawan sinha. बहुत बहुत स्वागत है गुरु जी आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो गुरुजी के साथ आस्था मौजूद है, गुरुजी से आस्था आगे बातचीत करेंगी, राशियों पर क्या प्रभाव ये भी हम आपको बताएंगे, लेकिन अमिताभ जी को जोड़ना चाह रहे थे, जल्दी से अमिताभ जी, मुझे ब्रेक लेना है फिर।
जी हाँ, जैसे रेडिएशन की बात हो रही थी, चंद्रमा जितना भी सन के रेडिएशन को रिफ्लेक्ट करता है, न्यूट्रिनो की जहाँ तक बात है, न्यूट्रिनो एक ऐसा पार्टिकल है उसके लिए चंद्रमा पूरा ट्रांसपेरेंट है, पूरा पूरा पार करके निकाल।
चंद्रमा भी, पृथ्वी भी और ह्यूमन बीइंग्स भी।
और न्यूट्रिनो हमारी बॉडी पे भी न्यूट्रिनोस का कोई असर नहीं होता है। न्यूट्रिनो ऐसा रेडिएशन, सुन लीजिए, थोड़ा सुन लीजिए, न्यूट्रिनो आपने यूज किया स्पेसिफिकली बता रहा हूँ, न्यूट्रिनो की पूरी बात सुन लीजिए।
नहीं, न्यूट्रिनो आते हैं, रेडिएशन होती है, एक्सेप्टेंस नहीं होती, वो रिसर्च आपकी पूरी कंप्लीट नहीं है वहां पर।
न्यूट्रिनो ऐसा पार्टिकल है जिसको बोलते हैं इंटरेक्ट ही नहीं करता, ऑलमोस्ट ना के बराबर मैटर से इंटरेक्ट करता है। तो न्यूट्रिनो का हमारे ऊपर कोई असर नहीं होता है।
अब वो पास थ्रू करता है ना, वो पास थ्रू करता है, यही तो हम कह रहे हैं कि गर्भवती महिला पे उसका असर हो सकता है, इसलिए
चांद जो है सिर्फ सूरज की रिफ्लेक्टर है, सूरज की रोशनी रिफ्लेक्ट करता है, धरती बीच में आ
वो तो हमेशा
नहीं दिया गया।
गई है तो छाया पड़ रही है, तो बल्कि रेडिएशन खत्म कम हो गया है।
आता रहता है, वो तो हमेशा होता रहता है, वो तो हमेशा होता रहता
ठीक है ठीक है ठीक है
हाँ,
है।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
हमेशा ही तो होते हैं, लेकिन जो
ये वैज्ञानिक और धार्मिक आधार पर एक तरीके से जो टकराव है, ये टकराव क्यों?
नहीं,
क्या इसकी जड़ में कहीं ना कहीं वो डर है जिसे लेकर बार बार वैज्ञानिकों की तरफ से कहा जाता है कि डर को भगाइए, लेकिन वही धार्मिक एंगल इसमें यह निकल कर आता है कि नहीं, सावधानी बरतिए, वही सही रास्ता है। तो चंद्र ग्रहण पर abp news पर ये बड़ी कवरेज आप देख रहे हैं। देखिए 149 साल के बाद ऐसा अद्भुत महासंयोग कि गुरु पूर्णिमा के दिन ये चंद्र ग्रहण जो पड़ रहा है। इस बीच तस्वीरें आपको दिखा देते हैं, दिल्ली के हनुमान मंदिर की ये सीधी तस्वीरें जो अब आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देखेंगे। दिल्ली के हनुमान मंदिर के कपाट बंद कर दिए गए हैं। जैसा कि हम आपको पहले ही बता रहे थे, सूतक लगता है, 4:30 बजे समय था सूतक लगने का इस चंद्र ग्रहण पर, और ऐसे में सूतक लगने के साथ ही जो मंदिर के कपाट हैं वो बंद कर दिए गए हैं। विवेक मुदगल जी, मंदिर के कपाट बंद सूतक लगने की वजह से, इसकी क्या मान्यता है?
जी बिल्कुल। देखिए, मान्यता यह है कि चंद्र ग्रहण के समय 9 घंटे पहले उसकी जो छाया पृथ्वी पे पड़ती है उसी को हम सूतक मानते हैं और उस सूतक काल में सभी शुभ कार्य वर्जित हो जाते हैं। हम लोगों का मानना है या शास्त्रों का मानना है इस समय पे नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव पृथ्वी पे पड़ता है। एक बात मैं आपसे और कहना चाहूंगा, जो अभी बहस हो रही थी कि वो पृथ्वी के ऊपर जो चंद्रमा की स्थिति है वो क्यों इस समय नकारात्मक हो जाती है।
जी
शास्त्रों में यह भी वर्णित है कि सूर्य जो चंद्रमा है वो सूर्य से रोशनी लेके हमारे जो चंद्रमा है वो अपनी पावर लेता है और उसका फल इफेक्ट हमें देता है। जब पृथ्वी उस बीच में आ जाती है कि यानी कि हम जो मानते हैं कि राहु नाम का प्लेनेट उसको ग्रसित कर लेता है और राहु एक नेगेटिव प्लेनेट, क्रूर और राक्षस प्लेनेट कहा गया है, उससे वो नकारात्मक ऊर्जा उसमें उत्पन्न होती है। दूसरी एक चीज और बताऊंगा
नहीं, ये जो पहली बात आप कर रहे हैं ना, इसी पर मैं जवाब ले लेती हूँ। अमिताभ पांडे जी, यहां पर हमारे साथ मुदगल जी कह रहे हैं कि समझिए इस बात को, चंद्र ग्रहण का मौका, ऐसे में जो चंद्रमा की स्थिति है ना वो नकारात्मक हो जाती है।
देखिए, उसमें नकारात्मक सकारात्मक कुछ नहीं होता है कि जैसे चंद्रमा में आधे हिस्से में हमको चंद्रमा की अलग अलग कलाएं दिखती हैं, कुछ हिस्से में सूरज की छाया है, कुछ हिस्से में सूरज की धूप है, उससे चंद्रमा की कलाएं होती हैं। उसी तरह से जब धरती बीच में आ गई, धरती की छाया में आ गया, उसमें नकारात्मक क्या हो गया?
बल्कि जो रेडिएशन की बात पाली, रेडिएशन और कम आने हो गए आपके पास, कम हो गए हैं, लेकिन ऐसा कोई नेगेटिव पॉजिटिव कुछ नहीं होता है, नेचुरल फिनोमेना है।
कम वाली बात मत कीजिए, आप साइंटिस्ट हो गए, कम वाली रेज कम हो गई, रेडिएशन कम नहीं हुई, ये मत कीजिए।
हाँ, रेडिएशन की रेज की बात कर रहा हूँ।
हाँ तो आप
आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन न्यूट्रिनो से कोई फर्क नहीं पड़ता है, न्यूट्रिनो के लिए हम एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं।
नहीं, ये आपके पास एक मिनट, एक मिनट देखिए, जो कपाट बंद होते हैं उसके पीछे यह है कि हिंदू धर्म में ये मान्यता है कि जैसे सिर्फ मूर्ति पूजा हमारे सनातन धर्म में है, जिसमें ये मानते हैं कि हम अपने पहले भगवान का आह्वान करते हैं, उनको पूजा करते हैं, उनको उनकी प्राण प्रतिष्ठा करते हैं, तो उनको हम मान लेते हैं कि वो सजीव हैं।
ठीक है,
तो हम जैसे सोचते हैं कि हमारे लिए ये रेडिएशंस खराब हैं तो ये नहीं है, वैसे भगवान।
सही नहीं है, ऐसे भगवान के लिए भी सही नहीं।
लेकिन जगन्नाथपुरी एक ऐसी जगह है जहां ये माना जाता है कि वहां पर जो भगवान है वो खुद किसी फॉर्म में नहीं, खुद साक्षात हैं, इसलिए उनके कपाट कभी बंद नहीं किए जाते हैं।
ठीक है, लेकिन शास्त्री जी, ये दिल्ली वाला हनुमान मंदिर में भी जो यहाँ पर जानकारी मिल रही है कि सिर्फ मुख्य कपाट ही बंद किया गया है, मतलब सिर्फ सांकेतिक ही हो रहा है जो सब हो रहा है। शास्त्री जी आपसे पूछ रही हूँ सर।
सांकेतिक नहीं है वहां पर, वो जो मुख्य
हाँ, मतलब भक्त जो है वो दर्शन कर सकेंगे, हमें जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक भक्त तो दर्शन कर पाएंगे, सिर्फ जो बड़ा मुख्य कपाट है वही बंद किया जा रहा है, मतलब सब कुछ सांकेतिक हो रहा है। फिर वो जो बात है जो सुनीता जी कह रही है यहाँ पर कि जिस तरीके से मनुष्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है, ऐसे ही भगवान पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है, तो इस वजह से उसे बचाने के लिए ये मान्यता है ना।
ये हमारी अपनी प्यार है,
हाँ हाँ, वही वही आपने मान्यता बताई, उसी को मैं
जैसे वैलेंटाइन पे हम
भगवान
दोहरा रही हूँ।
फूल देते हैं,
हाँ हाँ,
सर्वशक्तिमान है, भगवान पर कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ता।
पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, ये हमारी उनके लिए प्रति है,
ये हमारी विचारधारा है कि भगवान पर बुरा प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि भगवान सजीव हैं, भगवान की मूर्ति स्थापना होती है।
ठीक है
जैसे जो है ना मनुष्य में प्राण होते हैं, उसी प्रकार हम भगवान में प्राण डालते हैं मंत्रों के द्वारा।
प्राण प्रतिष्ठा होती है। लेकिन जगन्नाथपुरी में ऐसा नहीं होता है, वहां के कपाट कभी बंद नहीं होते हैं और इवन ग्रहण के टाइम में भी बंद नहीं, क्योंकि हम ये मानते हैं कि वो साक्षात उसी रूप में, भगवान को कोई रेडिएशंस का कोई डर नहीं है।
ठीक है। नेहा जी मतलब मनुष्य तो मनुष्य, वो तो कह रही है कि सांकेतिक तौर पर भगवान पे भी, क्योंकि हम उनके साथ भी हमारी जो भावनाएं हैं वो जुड़ी हुई हैं, इस वजह से उनका भी ध्यान रखते हैं।
इस पे मुझे बस दो प्रश्नों के उत्तर चाहिए। पहला प्रश्न तो पंडित जी ने बोला एक राहु नाम का प्लैनेट है।
आप दो के बजाय चार पूछ
हाँ
अभी तक हमें पता है कि सोलर सिस्टम में सिर्फ 8 प्लैनेट है, 8 ग्रह, 8 ग्रह।
नहीं, प्लेनेट नहीं है, ये गलत है, इन्होंने टेक्निकल गलत कहा है, ये छाया ग्रह है, इनकी गलती है।
लेकिन पंडित जी अभी किसी राहु नाम के प्लैनेट की बात कर रहे हैं जो कि प्लैनेट एग्जिस्ट ही
आप इस एस्ट्रोलॉजी छाया ग्रह है,
कौन छाया ग्रह?
नहीं करता है, तो वो कहाँ से लेकर आ रहे हैं?
नहीं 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 नहीं, छाया ग्रह, आप देखिए वो छाया ग्रह है,
दूसरी चीज
नहीं सुनीता जी,
आप
राहु छाया ग्रह यही
उनका जवाब लेने दीजिए ना,
सुनीता जी,
हमने बोला
जो पंडित जी ने बोला उनका जवाब पंडित जी जवाब देंगे। आइए मुदगल जी, नहीं नहीं पहले का तो जवाब लीजिए ना पहले।
पहली चीज ये, दूसरी चीज ये कि हाँ,
आइए मुदगल जी जवाब दीजिए।
जी। मुझे प्रश्न दोबारा एक बार पूछे, क्या आपने पूछा?
इन्होंने आपकी प्लैनेट वर्ड को
आप कह रहे हैं कि अभी जो है राहु नाम का कोई प्लैनेट है जो कि आ जाता है उस वक्त चंद्र ग्रहण के टाइम पे, जिसकी वजह से हमें हानियां हो सकती हैं।
जी।
वो 8 आपको पता है कि वैसे ही हमारे यहाँ सोलर सिस्टम में 8 ग्रह हैं, तो ऐसा कौन सा राहु नाम का प्लैनेट है जो अभी आप बता रहे हैं?
ये जो आप बात कर रहे हैं ये अपनी साइंस के विज्ञान की बात कर रहे हैं कि 8 प्लेनेट है। हमारी ज्योतिष शास्त्र के अंदर 8 प्लेनेट नहीं है, 9 है, जिसमें से राहु और केतु को हम छाया ग्रह मानते हैं। सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि और ये 7 ग्रह हैं और उसके अलावा 2 राहु केतु नाम के छाया ग्रह हैं।
मैग्नेटिक पॉइंट्स ही मानते हैं। इनकी जो प्लैनेट वर्ड की यूज है वो
और इस राहु, ये जो राहु है,
ठीक है, ठीक है,
एस्ट्रोलॉजी में नहीं है।
इस राहु की वजह से वो चंद्रमा ग्रसित होता है।
ठीक है,
चंद्रमा मन और जल का कारक है, जिस वर्ष से वो जो जलीय पदार्थ होता है जहां पे इंफेक्शन जल्दी पैदा होता है, उस वो राहु उसको ग्रसित कर लेता है।
ठीक है। हाँ,
उस जल में अनेक प्रकार के जीव जंतु कीटाणु जो पैदा हो जाते हैं, उनका नकारात्मक प्रभाव हमारे जीवन में ना पड़े, इसलिए पूजा पद्धति की बात हमारे यहाँ है।
मैं समझ गई, मैं समझ गई, मैं समझ गई। अब यहां पर बहस की कोई गुंजाइश नहीं, क्योंकि ये उनकी मान्यता है। आप दूसरा सवाल अपना रखिए अगर आपको पूछना है तो।
दूसरा सवाल मेरा मैम से ही है कि अभी मैम ने बताया कि हम मंदिर के पट जो हैं बंद कर देते हैं कि वहां पे नेगेटिव,
हाँ हाँ हाँ, घरों में भी कई बार जो घर में हमारे मंदिर होते हैं वहां पर भी हम जो है वो पर्दा लगा देते हैं, उसको भी ढक देते हैं।
कि भगवान पे उसका नेगेटिव इम्पैक्ट ना पड़े।
नहीं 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 नहीं, मैंने आपको कहा जगन्नाथपुरी पे कपाट बंद नहीं होते क्योंकि वहां पर भगवान खुद,
अभी सिर्फ कुछ कुछ मंदिरों की बात हो रही है कि कुछ कुछ मंदिरों के हम कपाट बंद कर
हाँ,
वो हमारी फीलिंग है ना, वैलेंटाइन पे फूल देते हैं ना
देते हैं, वो फीलिंग, लेकिन क्या एक इंसान वो
कुछ मंदिर नहीं, सभी जगन्नाथपुरी को
सब।
नेगेटिव पावर क्या सिर्फ भगवान के लिए है जो मूर्ति में स्थापित है?
छोड़कर सारे मंदिरों के कपाट बंद कर दिए जाते हैं।
अभी आपने नेगेटिविटी की बात करी, तो क्या नेगेटिविटी के कारण इंसान भी अपने आप को द्वारों में बंद करके बैठ जाए, वो अपने घरों से बाहर नहीं निकले उस 9 घंटे के दौरान जिसकी आप सूतक की बात कह रही हैं?
नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। आप नहीं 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 नहीं, आप मेरी बात सुनिए पहले एक मिनट।
नहीं नहीं, एक मिनट, शास्त्री जी बता पाएंगे। शास्त्री जी, क्या घर में रहना चाहिए चंद्र ग्रहण के समय? जिस तरीके से हम भगवान को बचाने के लिए भले हमारे इमोशंस जुड़े हुए हैं लेकिन कपाट बंद कर देते हैं, हमें मतलब धर्म के मुताबिक क्या है वो एहतियात, वो सावधानियां जो बरती जानी चाहिए चंद्र ग्रहण के समय?
चंद्रमा सौम्य ग्रह है, उसके लिए कुछ नहीं होता।
आइए शास्त्री जी जल्दी से।
चंद्र ग्रहण के समय घर में रहना चाहिए।
हाँ, बाहर नहीं आना चाहिए,
चंद्र ग्रहण के समय जो गर्भवती महिला को तो घर कमरे के अंदर ही रहना चाहिए ग्रहण के समय।
ठीक है, ठीक है, अच्छा ठीक है,
सूतक के समय आप घूम फिर सकते हैं। वैसे जो स्वस्थ व्यक्ति हैं, बालक वृद्ध रोगी को छोड़ करके सूतक से लेकर के जब तक ग्रहण है तब तक खाना पीना वर्जित है। बालक वृद्ध रोगी दवा खा सकता है, अन्न खा सकता है, उसके लिए सारी शास्त्रों ने छूट दे रखी है।
ठीक है।
आप मुझसे पूछ रही थी कि भी ऐसा क्यों है। देखिए आप खुद बताइए, आप कहती हैं बच्चों ने बड़ा अच्छा घूम के 2000 बच्चों ने देखा, रेडिएशंस को देखा। आप बताइए मोबाइल पे मून को देखा और रेडिएशन से उससे कुछ नहीं हुआ।
रेडिएशंस नहीं, मून का, हाँ
आप बताइए, आपकी साइंस रिसर्च नहीं कहती है कि मोबाइल की रेडिएशन हार्मफुल होती हैं, पर लेकिन सभी लेके घूम रहे हैं
अरे यार
वो
बड़े
क्वांटिटी कितनी
ऑटोमोबाइल्स की Radiation.
बूढ़े सारे radio.
अभी आप थोड़ा topic से डाइवर्ट हो गई हैं।
So I am saying is कि नहीं, डाइवर्ट नहीं हुए, रेडिएशंस रेडिएशन होती है,
हाँ, अभी एक और चीज मैं अभी भी
अच्छा
उनका
डाउट
नहीं नहीं, एक
लॉन्ग स्टैंडिंग
में हूँ,
रेडिएशन का
मिनट, एक मिनट,
इम्पैक्ट,
अभी भी डाउट में हूँ।
एक मिनट, एक मिनट, मैं
इंटेंसिटी होता है कुछ,
हाँ लॉन्ग
अमिताभ जी को, ठीक है,
ऐसा नहीं है।
स्टैंडिंग इम्पैक्ट भी होता है।
अमिताभ जी को मैं लेकर आना चाहती हूँ। अमिताभ जी देखिए, अभी शास्त्री जी ने हमें बताया, एक मिनट सर, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, सुनीता जी एक
अरे उसका लॉन्ग स्टैंडिंग इम्पैक्ट भी होता है।
नहीं नहीं,
मिनट। अभी शास्त्री जी ने हमें बताया ना कि क्या क्या सावधानियां बरतें।
देखिए थोड़ा मैं कुछ चीज़ <laughs> मैं तो फंडामेंटल क्लियर कर,
आप मुझे बताइए कि विज्ञान क्या कहता है? विज्ञान की नजर में कोई सावधानी बरतने की जरूरत है या फिर इस चंद्र ग्रहण को बिना किसी सावधानी के जैसा आपका मन करे आप देखिए साहब, ये तो अद्भुत खगोलीय घटना है, इसका मजा लीजिए।
बिल्कुल ये कहना चाहता हूँ कि पहली बात तो कि अभी अभी हम जो 405 साल पहले की काल्पनिक दुनिया में खोए हुए हैं कि ये हमारे सूर्य चंद्रमा को ग्रह मानते हैं, जबकि सूरज एक तारा है, चंद्रमा हमारा उपग्रह है। यूरेनस नेपच्यून की खोज विज्ञान ने की, ये कभी नहीं कर पाए इतने साल एस्ट्रोलॉजी करते हुए।
आपने प्लूटो की की, फिर प्लूटो को मना कर दिया, प्लूटो की की और फिर
पूरी बात बीच में प्लीज मत काटिए, मैं आपकी बात नहीं काटूं, प्लीज
उसके
प्लूटो मना कर दिया।
बात बीच में मत काटिए।
लिए भी बहुत साइंटिफिक रीजंस है।
बात सुनिए, बात सुनिए,
हाँ है ना, पर की ना
एक एक
उस काल्पनिक
फिर हटा दिया।
करके, एक एक करके प्लीज, एक एक करके।
दुनिया से बाहर आने की जरूरत है हकीकत की दुनिया में।
हमने तो तब भी प्लूटो की नहीं की थी।
और हकीकत ये कहती है कि मोबाइल के रेडिएशन तक अभी तक कोई हार्मफुल इफेक्ट प्रूव नहीं हुआ है।
नहीं नहीं, रिसर्च है, क्लिनिकल।
मोबाइल की बात कर रहा हूं, सुनिए।
अरे मैं साइंस रिसर्च पर्सन हूँ, मैं मैंने पढ़ी है, आप बता रहे हैं कि नहीं है।
और चंद्रमा सूर्य ग्रहण के समय किसी भी किस्म का radiation बढ़ता नहीं है, घटता है, और इससे कोई खतरा नहीं है।
There is a radiation.
आप आराम से उसको एंजॉय करिए और सारी दुनिया में लोग एंजॉय करते हैं।
कोई खतरा नहीं है। हाँ हाँ ठीक है।
गर्भवती महिलाएं भी करें, गर्भवती महिलाएं भी करें,
एक गर्भवती, एक मिनट, एक मैं
सब
मैं
रोमाना यहाँ पे
सब करें।
नेहा, मैं आपके पास ही आ रही हूँ, मैं आपके पास ही आ रही हूँ, आपके पास ही आ रही हूँ, लेकिन उससे पहले बहुत देर से मैं डॉक्टर त्यागी के पास नहीं आ पाई हूँ।
आप ये कंट्रोवर्शियल है,
डॉक्टर त्यागी, मैं आपसे समझना चाहती हूँ सर, आप भी देखते आ रहे होंगे जब भी ग्रहण होता है इस तरीके की बहस जो है वो जोर पकड़ लेती है। एक तरफ वैज्ञानिक आ जाते हैं, दूसरी तरफ धर्मगुरु आ जाते हैं। मैं समझना चाहती हूँ आपसे, ये वैज्ञानिक और धार्मिक जो आधार है इस चंद्र ग्रहण को लेकर या किसी भी ग्रहण को लेकर, उसमें इतना टकराव आपकी नजर में क्यों है?
देखिए, एक बहुत फंडामेंटल डिफरेंस है कि एक हमारा साइंटिफिक कल्चर है, चीज़ों को एक खास परिप्रेक्ष्य में देखते हैं, समझते हैं, एनालाइज करते हैं। एक हमारा कॉमन कल्चर है और अभी कॉमन कल्चर हमारे साइंटिफिक कल्चर पे बहुत ज़्यादा डोमिनेट कर रहा है।
ठीक है।
वो आप देख ही रहे हैं कि किस किस तरीके के कैसे कैसे एक्सप्लेनेशन दिए जा रहे हैं, जो कि एक मिनट मैडम,
आप ये कह रहे हैं कि आपके कल्चर को,
बात पूरी करना, उसके बाद एक मिनट, एक मिनट।
मैडम रुकिए, आप पूरी बात करने दीजिए।
हाँ हाँ हाँ, डॉक्टर त्यागी बोलो।
जब तक ये साइंटिफिक कल्चर कॉमन कल्चर में पेनिट्रेट नहीं करेगा तब तक ये कॉन्फ्लिक्ट रहेगा, क्योंकि आप एक, जैसे अमिताभ जी कह रहे हैं कि आप 500 साल पहले की नॉलेज से चल रहे हैं, गवर्न हो रहे हैं और जो नई जानकारी है उसको नकार रहे हैं, उसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहते, तो फिर आप तो मतलब आप एक बहुत ही पुराने समय की बात कर रहे हैं जब ये चीजें उसके बारे में हमें पता नहीं था।
ठीक है, सही, हाँ, अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है। हम ये बहस आगे बढ़ाएंगे। सुनीता जी यकीनन जवाब देना चाह रही हैं यहाँ पर, मैं आऊंगी सुनीता जी आपके पास, लेकिन पहले हम लेकर चलते हैं pawan sinha जी, गुरुजी हमारे साथ मौजूद हैं, उनके साथ आस्था मौजूद है और गुरुजी जो हैं वो अब सिलसिला शुरू करने वाले हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं इस बात का जरूर।
सिलसिलेवार ढंग से वो हमें बताएंगे इस चंद्र ग्रहण का किस राशि पर कैसा असर रहने वाला है। आस्था।
तो सबसे पहले राशियों की बात कर लेते हैं। गुरुजी, जो पहली चार राशियां हैं उनके जीवन पर ग्रहण का क्या असर होने जा रहा है? क्या सबको डरने की जरूरत है या किसी की लाइफ में जैसा आपने जिक्र किया अच्छा भी होने जा रहा है? मेष राशि से शुरुआत कर लेते हैं।
ठीक है, मेष राशि के लोग ध्यान से सुने, कुछ परेशानियां हो सकती हैं, यात्रा या स्थानांतरण में कुछ कष्ट हो सकता है, कामों में बाधाएं आ सकती हैं, मंगल कार्यों में भी बाधाएं आ सकती हैं, लेकिन टेंशन की जरूरत नहीं है क्योंकि ये सारी चीजें बहुत टेम्परेरी होंगी और इनसे मुक्ति पाने के लिए आप हनुमान जी की पूजा करना शुरू कर दीजिएगा और गुस्से पर काबू रखिएगा और सेवा, कोई भी सेवा करनी शुरू कर दीजिए, आपको लाभ होगा, परेशानियों से आप मुक्ति पा लेंगे। तो उपाय पे ज्यादा जोर दीजिएगा, परेशानियों पे ध्यान कम दीजिए, लाभ हो जाएगा, ज्यादा टेंशन ना लें।
और उपाय भी देखिए कितना सरल है। हनुमान जी की पूजा आपको करनी है, सेवा आपको करनी है, तो अच्छे आचरण के लिए वैसे भी जरूरी है, ये तो हमें हमेशा वैसे भी करना चाहिए।
और अब आगे बढ़ते हैं, जो दूसरी राशि है गुरुजी, वृषभ राशि, उसके लिए क्या ग्रहण के लिए आप संदेश देना चाहेंगे?
वृषभ राशि के लोगों को थोड़ा बीमारियों की ओर से ख्याल रखने की जरूरत है। 3 महीने थोड़ा ख्याल रखें, खासतौर से इन्फेक्शन से बचने की कोशिश करें। लेकिन बाधाओं के बाद आपके कार्य पूर्ण होते हुए नजर आ रहे हैं। हाँ, बस एक चीज है, माँ और जीवन साथी की थोड़ी सी चिंता आपको रहेगी, बाकी उपाय करने से वो परेशानी भी खत्म हो जाएगी। एक आदत बना लीजिए 3 महीने तक, वैसे तो ये जीवन पर्यंत होनी चाहिए, लेकिन 3 महीने के लिए खास तौर से यह एक आदत बना लीजिए कि जरूरतमंद लोगों को जल पिला दिया कीजिएगा। और 40 दिनों तक जितने भी शुक्रवार बीच में आए उनमें नमक नहीं खाइएगा। एक चीज मैं कहना चाहूंगा, पानी और बिजली के कामों से थोड़ा सा सावधानी पूर्वक कार्य करें, अन्यथा वहां कुछ परेशानी हो सकती है।
चंद्र ग्रहण पर बड़ी कवरेज abp news पर लगातार जारी है। आइए सीधे आपको लिए चलते हैं गुरुजी pawan sinha जी के पास और जानते हैं बाकी राशियों पर क्या रहने वाला है इस चंद्र ग्रहण का असर।
मिथुन राशि को थोड़ा वाद विवाद से बचना होगा और खास तौर से आने वाले 40 दिनों तक संभल कर रहना होगा, वाद विवाद से भी और स्वास्थ्य से भी। स्वास्थ्य के कारण धनहानि होती हुई दिखाई दे रही है या कार्यहानि होती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन मैं जैसे बार बार कह रहा हूं, ये सब चीजें टेम्परेरी हैं, उपाय ज्यादा ताकतवर होता है। और उपाय क्या है? 40 दिनों तक लगातार शिव जी का अभिषेक करें और इतने ही बीच में पूरा सावन का महीना आपको मिल रहा है, प्रतिदिन शिव जी का अभिषेक कर दिया करें। ओम नमः शिवाय का जप करते हुए जल से अभिषेक कीजिए और आनंद से अपना कार्य कीजिए।
तो सावन का महीना भी बस शुरू ही होने जा रहा है और उसमें जलाभिषेक का जो उपाय गुरुजी ने आपको बताया, इससे अच्छा क्या होगा। सावन में शंकर जी की जो पूजा है उसके बारे में तो सभी जानते हैं कि कितनी फलदायी होती है। और अब बात करते हैं अगली राशि की, जो है कर्क राशि। गुरुजी, ग्रहण का इस पर क्या प्रभाव पड़ने जा रहा है और क्या ध्यान रखना चाहिए लोगों को?
कर्क राशि के लोगों को रिश्तों को लेकर सावधानी बरतने की आवश्यकता है। खासतौर से वैवाहिक संबंधों को लेकर बहुत ध्यान देने की जरूरत है। लेकिन कर्क राशि के लिए एक अच्छी बात भी है, वाद विवाद में जीत मिलती दिखाई दे रही है। बस ध्यान ये रखें कि स्वास्थ्य का ख्याल रखना होगा और गुस्से में नुकसान हो सकता है, इसलिए 46 दिनों तक तो विशेष रूप से शांति बना के रखिएगा। कुछ उपाय कर लेंगे तो अच्छा रहेगा, बस गुस्से से बचें और साथ साथ ओम नमः शिवाय का नियमित रूप से जप कर लीजिएगा। और रिश्तों में सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है? अहम या निंदा।
निंदा करने से आपको बचना होगा। तो देखिएगा सब ठीक होने लगेगा। आपके लिए ग्रहण कुछ संघर्ष तो ला रहा है, लेकिन कुल मिलाकर लाभ भी देने वाला है, इसलिए चिंता ना करें। बस जो चीजें मैंने बताई इसका ध्यान रख लें।
तो भूलना नहीं है बिल्कुल, गुस्सा नहीं करना है, गॉसिप नहीं करना है। क्या करना है वो है भगवान का ध्यान और वो उपाय जो गुरुजी ने आपको बताए हैं। उम्मीद है सब अच्छा ही होगा।